आज के Illustrator में इस सेशन में हम लोग स्टार्ट करेंगे Pen tool. Pen tool एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ड्राइंग टूल है और Illustrator में काफ़ी सारे आर्टवर्क आप सिर्फ Pen tool से ही बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग सीखेंगे अंडरस्टैंडिंग द Pen tool, उसके बाद स्ट्रेट कर्व लाइन, ये सब हम लोग Pen tool से बनाएंगे। तो Illustrator में Pen tool का शॉर्टकट इज पी। आप हमेशा फिल कलर को ऑफ करके रखिए जब आप pen tool first time start कर रहे हैं, सिर्फ स्ट्रोक कलर को ऑन रखिए। Pen tool स्टार्ट होता है विथ anchor पॉइंट और सेकंड जो पॉइंट मैं क्रिएट करूँगी वो इस anchor पॉइंट को ज्वाइन करेगा। So pen tool anchor points create करते हैं और वो दो anchor पॉइंट्स को जो लाइन ज्वाइन करते हैं उस लाइन को पाथ बोलते हैं। सो, ये है मेरा फर्स्ट anchor पॉइंट। तो इसके बाद जो सेकंड पॉइंट होगा that is my second anchor point और ये जो लाइन है this is the path. Pen tool में पाथ है that is more और लेस इलास्टिक। जब आपको Pen tool से कोई भी कर्व ऑब्जेक्ट बनाना है directly without using this anchor point tool, तो आप फर्स्ट anchor पॉइंट क्लिक कीजिए और माउस को छोड़ दीजिए और सेकेंड anchor पॉइंट को आप क्लिक कीजिए, बट अभी माउस को छोड़िए मत, सिर्फ लाइन को ऐसे आप ड्रैग कीजिए। तो ये है मेरा anchor पॉइंट्स एंड ये है मेरा पाथ और ये दो जो लाइन आप देख रहे हैं ये है हैंडलर। हैंडलर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, पाथ कौन से डायरेक्शन में मूव होगा that depends on the anchor point. तो अभी अगर मुझे एक लाइन बनाना है जिसका शेप ऐसा है, अब देखिए मेरा ये जो हैंडलर है वो ऊपर की तरफ है, तो नेक्स्ट जो मैं लाइन क्रिएट करूँगी वो लाइन थोड़ा सा हैंडलर की तरफ जाएगा और उसके बाद वो लाइन नीचे आएगा। सेम वे अगर मुझे यहाँ कोई लाइन ऐसे क्रिएट करना है तो सबसे पहले ये देखिए मेरा जो पाथ क्रिएट हो रहा है वो पहले हैंडलर की तरफ जाएगा, मतलब हैंडलर जिस डायरेक्शन में है उस डायरेक्शन की तरफ जाएगा, फिर आप जो डायरेक्शन इस लाइन को देना चाहते हैं वो फिर वो डायरेक्शन लेगा। अगर आपको पाथ क्रिएट करना है जो हैंडलर को फॉलो नहीं करेगा तो आपको हैंडलर को हाइड करना होगा। अब देखिए ये मैं एक लीफ बना रही हूँ, तो ये जो हैंडलर है, हैंडलर का डायरेक्शन ये नीचे की तरफ है, राइट हैंड साइड, मेरा राइट हैंड साइड, तो इसीलिए जो पाथ है वो भी फर्स्ट नीचे की तरफ आया and then it went back.
तो अगर आपको हैंडलर को हाइड करना है तो ये एंकर पॉइंट के ऊपर सिर्फ एक बार क्लिक कीजिए। कीबोर्ड में आप कुछ नहीं प्रेस कीजिए, सिर्फ डायरेक्टली आप उस एंकर पॉइंट के ऊपर एक बार क्लिक करेंगे तो हैंडलर हाइड हो जाएगा। जब ये एक राउंड आइकन आ जाएगा pen tool के नीचे, इसका मतलब है आपका स्टार्ट और एंड पॉइंट सेम है एंड इट मीन्स आपका पाथ अभी क्लोज हो गया है। तो जब आप pen tool यूज़ करेंगे तो दो तीन चीज़ के ऊपर आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना होगा। एक है आपका हैंडलर, और अगर आपको पाथ को क्लोज करना है तो स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट सेम होना चाहिए। ब्लेंड टूल और स्ट्रोक, ये दो ऑप्शंस यूज़ करके हम लोग एक फ्लावर बनाएंगे। मैं Pen tool को सिलेक्ट करती हूँ, ये एक लाइन है, सिर्फ लाइन, मुझे फिल कलर नहीं देना है और ये हैंडलर को मुझे क्लोज करना है। फिर भी देखिए ये जो Pen tool का पाथ है वो ऐसे मूव हो रहा है। इस टूल बार से कोई भी एक टूल के ऊपर क्लिक कर दीजिए तो वो लाइन, बट सबसे पहले हम लोग अलग-अलग करके लाइंस बनाएंगे। फिर यहाँ मैं एंकर पॉइंट के ऊपर मैं क्लिक करती हूँ ताकि मेरा ये हैंडलर हाइड हो जाए। अगर आपको इस लाइन को मॉडिफाई करना है तो यहाँ से एंकर पॉइंट टूल से भी लाइन को मॉडिफाई कर सकते हैं। इधर आप ये डायरेक्ट सिलेक्शन टूल से भी इस लाइन को मॉडिफाई कर सकते हैं। अभी इस दो लाइन को आप साथ में सिलेक्ट कीजिए और यहाँ से आप सिलेक्ट कीजिए ब्लेंड टूल। ऑब्वियसली मैं यहाँ यूज़ करूँगी स्पेसिफाइड स्टेप्स, और स्टेप्स आपको जितना भी चाहिए, मैं यहाँ ज़्यादा स्टेप्स ले रही हूँ थर्टी। तो सबसे पहले फर्स्ट लाइन एंड then मैं ये सेकेंड लाइन के ऊपर क्लिक करती हूँ। ब्लेंडिंग में जो लाइन्स है बहुत ज़्यादा हो गया है, तो मैं यहाँ से कर सकती हूँ ऑब्जेक्ट ब्लेंड, ब्लेंड ऑप्शंस। अगर मैं ब्लेंड ऑप्शंस के ऊपर क्लिक करूँगी तो देखिए अभी जो ये प्रीव्यू का ऑप्शन है वो एक्टिवेट हो गया है। तो आप प्रीव्यू को ऑन कर दीजिए और फिर यहाँ से आप स्टेप्स को चेंज कीजिए। मैं कर रही हूँ ट्वेंटी फाइव। एक बार प्रीव्यू ऑप्शन को ऑफ कीजिए और ऑन कीजिए सो दैट आपके जो इमेज है इसके ऊपर इफेक्ट आपको दिखेगा। यहाँ मैं कर रही हूँ ब्लेंड ट्वेंटी। आप प्रीव्यू को ऑफ कीजिए और फिर प्रीव्यू को ऑन कीजिए। अब देखिए मेरा ये जो ब्लेंड्स के लाइंस थे, स्ट्रोक्स थे, वो बहुत ज़्यादा कम हो गया है। तो मैं यहाँ कर देती हूँ ट्वेंटी फाइव। अच्छा, यहाँ एक एक्स्ट्रा एंकर पॉइंट है, उसको आप सिलेक्ट करके डिलीट कर दीजिए। तो ये फर्स्ट ऑब्जेक्ट बन गया। अभी मैं बनाऊंगी सेकेंड ऑब्जेक्ट, उसके लिए भी मैं यूज़ करूंगी ब्लेंड टूल। तो फर्स्ट आप एंकर पॉइंट क्रिएट कीजिए, फिर शिफ्ट प्रेस करके आप सेकेंड एंकर पॉइंट को क्रिएट कीजिए। फिर आप यहाँ और एक एंकर पॉइंट को और यहाँ आप और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लीजिए। अभी एंकर पॉइंट टूल आप ऐसे भी कर सकते हैं या आपका जब शेप पूरा बन जाएगा ब्लेंड के साथ, तब भी आप शेप को चेंज कर सकते हैं। तो मैं सेम तरीके से ब्लेंड टूल यूज़ करके इस ऑब्जेक्ट को ब्लेंड बना लेती हूँ। अभी इस लीफ को अगर मुझे कॉपी करना है या इस लीफ को अगर मुझे डुप्लीकेट करना है, ऑब्जेक्ट, ट्रांसफॉर्म और रिफ्लेक्ट का ऑप्शन है, यहाँ से कर सकते हैं। प्रीव्यू ऑन करके रखिए ताकि जो आउटपुट होगा वो आपको दिखाई दे। और यहाँ मैं कर रही हूँ कॉपी। अभी मुझे इस लीफ को ऐसे प्लेस करके रखना है। आप या तो एंकर पॉइंट टूल या डायरेक्ट सिलेक्शन टूल से आप इस लीफ का साइज़ छोटा कर सकते हैं। मैं सिर्फ डायरेक्ट सिलेक्शन टूल यूज़ करके मैं इस शेप को कम्प्लीटली चेंज कर रही हूँ। अगर मुझे कोई भी एक एंकर पॉइंट को यहाँ से डिलीट करना है तो आप Pen tool के अंदर देखिए ऑप्शन है डिलीट एंकर पॉइंट टूल, तो आप वो एंकर पॉइंट को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। और एक तरीके से आप लीव्स या आप पेटल्स बना सकते हैं। एक लीफ को आप दो पार्ट में या एक पेटल को आप दो पार्ट में डिवाइड कर लीजिए। ऐसा एक शेप ड्रॉ कर लेती हूँ और मैं एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेती हूँ, वो भी Pen tool से। अगर हम लोग कोई स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करते हैं तो उसको ये एंकर पॉइंट टूल और ये डायरेक्ट सिलेक्शन टूल से इसको कर्व बना सकते हैं। तो इस तरीके से आप कोई भी पाथ जो आप Pen tool से क्रिएट कर रहे हैं या आप यहाँ से लाइन सेगमेंट टूल यूज़ करके भी पाथ बना सकते हैं, उस पाथ को आप एडिट कर सकते हैं। दो लाइंस को सिलेक्ट करके मैं इसमें ब्लेंड अप्लाई कर रही हूँ। अभी मुझे इसको जैसे इसका शेप चेंज करना है, ये साइड्स का, वो मैं यहाँ से कर सकती हूँ। Pen tool से इधर और एक शेप ड्रॉ कर लेती हूँ। अभी आप अपने हिसाब से इस लाइन को इस पेटल के साथ मर्ज करने के लिए जैसे आपको इस शेप को मॉडिफाई करना होगा या इस शेप को आपको ट्विक करना होगा तो वो आप कर लीजिए। तो।